दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है। रीट शिक्षक भर्ती 2024 की दोस्तों यहाँ पर पात्रता परीक्षा के ऑनलाइन फॉर्म, रीट की विज्ञप्ति जारी करने को लेकर और मुख्य परीक्षा को लेकर दोस्तों स्टूडियो में बात करने वाले हैं। नियमों में परिवर्तन किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, रीट में नियम चेंज होंगे। क्या क्या नियम चेंज होंगे दोस्तों, कब से कब तक भर्ती होगी और इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको क्या क्या परिवर्तन देखने को मिलेंगे, पूरी जानकारी इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि रीट भर्ती की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त हो सके। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपडेट भी दे सकते हैं, ट्वीट आ चुका है आरपीएससी की तरफ से, जो आरपीएससी बोर्ड है उसकी तरफ से कि रीट पात्रता परीक्षा का नोटिफिकेशन इसी महीने में जारी हो जाएगा, यानी कि इसी अगस्त के महीने में, और मार्च 2025 तक आपकी जो मुख्य परीक्षा है उसकी होने की संभावना है। रीट पात्रता परीक्षा का पेपर तो इसी साल हो जाएगा दोस्तों, लगभग संभावना है नवंबर तक पेपर कंडक्ट करा लिया जाएगा। सितंबर अक्टूबर, माफ़ कीजिए माफ़ कीजिएगा, अगस्त सितंबर में फॉर्म भरे जाएंगे, अक्टूबर में संशोधन होगा, सेंटर बुक होंगे, नवंबर तक परीक्षा हो जाएगी। ज़्यादा समय रीट पात्रता के लिए आपको नहीं मिलेगा, तो आप रीट पात्रता की तो तैयारी करते रहें। अब देखिए ये कहा जा रहा है कि पच्चीस हज़ार पद, अभी पच्चीस हज़ार पद पर भर्ती आएगी या ज़्यादा पदों पर आएगी, ये अभी क्लियर नहीं हो पाया है, क्योंकि दोस्तों अभी इसके लिए बोर्ड की तरफ से जो पदों की रिक्त पदों की सूचना है उसका यहाँ पर दोस्तों वर्गीकरण किया जा रहा है पदों के हिसाब से, जनरल ओबीसी एससी एसटी के हिसाब से दोस्तों, और उन्हीं पदों के हिसाब से दोस्तों आपकी भर्ती आएगी। देखिए अब आवेदन करने के लिए आपको लाइव फोटो अपलोड होगा, हैंड राइटिंग का नमूना आपसे लिया जाएगा और इसके अलावा ओटीआर अपडेट करना होगा। तो काफ़ी सारे जो अपडेट हैं वो शुरू किए गए हैं, ये मुख्य परीक्षा में होगा। वहीं दोस्तों अपडेट ये भी आ रही कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड काफ़ी सारी भर्तियों को ऑनलाइन करवाने जा रहा है, लेकिन रीट का ऑनलाइन एग्जाम नहीं हो सकता है, क्योंकि दोस्तों रीट में हालांकि लेवल फर्स्ट का दोस्तों एक साथ पेपर होता है, लेकिन लेवल सेकंड में तो आपके सब्जेक्ट वाइज पेपर होते हैं, मैथ साइंस, इसके अलावा दोस्तों एसएसटी वगैरह का अलग होता है, लेकिन पेपर एक साथ ही कंडक्ट कराया जाता है। तो ओवरऑल दोस्तों देखिए रीट का जो पेपर होगा वो ऑफलाइन ही होगा, ऑनलाइन नहीं होगा। हालांकि इसको लेकर बोर्ड काफ़ी सारी एग्जाम हैं जिनमें कम आवेदन आते हैं, तीन लाख से कम फॉर्म जिन भर्तियों में आते हैं उनका पेपर तो ऑनलाइन कंडक्ट करवाएगा, लेकिन जिनके तीन लाख से अधिक फॉर्म आते हैं उनका पेपर ऑफलाइन ही होगा। और रीट में पिछले आठ लाख विद्यार्थी, नौ लाख विद्यार्थी तो दोस्तों जिनका रीट पास हुआ था, इसमें से आपके लगभग अड़तालीस हज़ार लग चुके हैं, यानी कि साढ़े आठ लाख विद्यार्थी तो आपके पुराने हैं, प्लस दोस्तों नए विद्यार्थी भी हैं जो रीट पात्रता परीक्षा पास करेंगे। कुछ बाहरी राज्यों से भी दोस्तों B Ed B S T C करते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों दस लाख तो कम से कम मान के चलिए कि फॉर्म आपके भरे ही जाएंगे।
पिछली बार नौ लाख भरे गए थे, इस बार ज़्यादा भरे जाएँगे। पचास परसेंट महिला आरक्षण होने की वजह से महिलाओं की रुचि इसमें ज़्यादा हो गई है। हालाँकि आपको बता दूँ, पचास परसेंट अभी लागू नहीं हुआ है। पचास परसेंट को लेकर ये कहा जा रहा है कि इसको कम किया जाएगा। पचास परसेंट की जगह ये दे सकते हैं, चालीस परसेंट या छत्तीस परसेंट किया जाएगा, जहाँ तक संभावना है। पहले तो ये कहा जा रहा है कि जो नियम है वो पुराना वाला ही नियम रखा जा सके और जिस प्रकार से सी में दे सकते हैं, महिला आरक्षण की युवाओं की मांग के अनुसार पुराना नियम ही लागू होना चाहिए, क्योंकि इसमें अगर छत्तीस परसेंट भी लड़कियाँ लेती हैं तो लगभग पचपन परसेंट सीटों पर लड़कियों का सिलेक्शन होगा। इसके अलावा विकलांग कोटा है, स्पोर्ट कोटा है, एक्स सर्विसमैन है, बाकी सभी कोटे के जो हैं रिजर्वेशन को आप जोड़ोगे दोस्तों तो ओवरऑल लड़कों के लिए बीस परसेंट सीटें ही बचेंगी और उन बीस परसेंट सीटों में से भी general OBC SC ST वाले अलग हो जाएँगे। तो ओवरऑल दोस्तों महिला आरक्षण पुराना नियम ही रहेगा या फिर छत्तीस परसेंट हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा आरक्षण नहीं किया जाएगा क्योंकि सरकार को भी पता है, क्योंकि उपचुनाव आने वाले हैं और सरकार को भी आंकड़ों की पता है कि यहाँ पर महिला आरक्षण ज़्यादा होने से एक तो शिक्षा की गुणवत्ता कमज़ोर हो जाएगी क्योंकि कम नंबर पर भी लड़कियों का सिलेक्शन हो जाएगा, तो वहाँ पर दोस्तों अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाएगी, साथ में लड़कों के साथ अन्याय होगा। इसीलिए दोस्तों महिला आरक्षण नहीं लागू होगा। हालाँकि घोषणा कर दी गई है, जब से घोषणा की गई है तब से लड़कियाँ बी एस टी सी ज़्यादा कर रही हैं, बाहरी राज्यों से भी काफ़ी सारे लोग बी एस टी सी कर रहे हैं और राजस्थान से भी। तो रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा का अगस्त महीने में ही नोटिफिकेशन आएगा दोस्तों। पंद्रह अगस्त तक आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। अगर आप पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो कंटिन्यूस करते रहें। साथ में दोस्तों अगर आपका पात्रता परीक्षा पहले ही पास कर रखा है आपने तो आप मुख्य परीक्षा की तैयारी करें। 2025 में मार्च अप्रैल में मुख्य परीक्षा भी कंडक्ट हो जाएगी। मुख्य परीक्षा के लिए आपको बता दूँ नया सिलेबस बोर्ड जारी करेगा। अभी दोस्तों इस साल कौन कौन सी भर्तियाँ होंगी तो फर्स्ट ग्रेड की भर्ती होगी, सेकंड ग्रेड की भर्ती होगी, रीट पात्रता परीक्षा होगी। थर्ड ग्रेड की एग्जाम में अभी समय लगेगा। उपेन्द्र यादव ने भी ये ट्वीट करके जानकारी दी थी कि इस साल तो दोस्तों आपको रीट पात्रता परीक्षा और स्कूल व्याख्याता वरिष्ठ अध्यापक भर्ती और कंप्यूटर निदेशक भर्ती देखने को मिलेगी। तृतीय श्रेणी जो शिक्षक भर्ती होगी जिससे आपका सिलेक्शन होगा वो उसमें समय लगेगा, अगले साल ही 2025 तक हो पाएगी। तो ओवरऑल दोस्तों पात्रता परीक्षा की आप तैयारी करते रहें। बोर्ड नया अध्यक्ष जैसे ही बनता है अजमेर बोर्ड का जो आपका आरबीएससी बोर्ड है उसके बाद दोस्तों नोटिफिकेशन जारी कर देगा बोर्ड और आपसे फॉर्म भरवा लिए जाएंगे। पचास परसेंट महिला आरक्षण लागू नहीं होगा, आप निश्चिंत रहें, अपनी तैयारी आप अच्छे से करें और साथ में दोस्तों सिलेबस का विशेष ध्यान रखें। काफ़ी सारे छात्र जिनको नहीं पता है, हालांकि अब तो नई बुक आ चुकी हैं, आप पुरानी बुक से स्टडी बिल्कुल ना करें, नई बुक नई बुक स्टडी करें और नए कोचिंग बैच लें दोस्तों अगर आप कोचिंग कर रहे हैं या फिर नए नोट्स बनाएं, क्योंकि काफ़ी सारे आंकड़े चेंज हुए हैं ज्योग्राफी खासकर राजस्थान जीके के। और आपको पता होगा जो थर्ड ग्रेड की एग्जाम है उसमें दो दो सौ नंबर की राजस्थान जीके है। आज से दोस्तों दस दिन पहले शिक्षा मंत्री के द्वारा मीटिंग ली गई थी, जिसमें उन्होंने यहाँ पर दोस्तों कहा था कि जल्द ही एक तो नया अध्यक्ष और रीट परीक्षा का आयोजन करवाएगी राज्य सरकार। तो आरबीएससी बोर्ड का पहले तो नया अध्यक्ष बनेगा, जिसके बाद दोस्तों रीट परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी होगा। परीक्षा के लिए दोस्तों तकरीबन आपके रीट पात्रता जो परीक्षा होगी उसके लिए दस से पंद्रह लाख फॉर्म आएँगे इस बार, ज़्यादा फॉर्म आएँगे। वहीं अगर मैं बात करूँ मुख्य परीक्षा के लिए तो मुख्य परीक्षा के लिए जब रीट पात्रता हो जाएगी उसके बाद स्थिति क्लियर हो जाएगी। आठ लाख तो पुराने विद्यार्थी हैं जो तैयारी कर रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि दोस्तों कंपटीशन कितना हार्ड रहेगा, कितने पदों पर भर्ती आएगी। तो आपको बता दूँ चौंतीस हज़ार पदों पर भर्ती आने की संभावना है। हालाँकि अभी फिक्स नहीं है, पद बढ़ भी सकते हैं और सरकार पर लगातार दबाव है तो पचास परसेंट महिला आरक्षण तो वापस होगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। बाकी दोस्तों रीट पात्रता परीक्षा के लिए अगर मैं बात करूँ तो 10 से 15 लाख फॉर्म भरे जाएँगे और नई भर्ती 30 से पैंतीस हज़ार के बीच में आएगी। चौंतीस हज़ार पदों पर अपडेट है, जिसमें से लेवल फ़र्स्ट के आधे पद और लेवल टू के आधे पद रहेंगे दोस्तों। और इसमें 50 परसेंट आरक्षण नहीं लागू होगा, हालाँकि 36 परसेंट हो सकता है। इसकी मैं यहाँ पर आपसे बोल रहा हूँ कि 36 परसेंट आरक्षण सरकार कर सकती है और ये सिर्फ रीट में ही नहीं, बाकी अन्य भर्तियों में भी सरकार का विचार है कि 33 परसेंट आरक्षण किया जाए, आरक्षण को बढ़ाया जाए, 30 परसेंट से आरक्षण बढ़ाई। हालाँकि केंद्र सरकार में महिलाओं के लिए भी 30 परसेंट ही आरक्षण है। सिर्फ राज्य सरकार की भर्तियों में जो राजस्थान में भर्ती है, रीट लेवल फ़र्स्ट में ही अभी घोषणा की गई है, लागू नहीं हुआ है। बजट भी आ चुका है लेकिन बजट में भी लागू नहीं हुआ है दोस्तों। नियम चेंज होंगे। एक तो दोस्तों आपकी यहाँ पर फॉर्म भरते समय, एग्जाम में एंट्री लेते समय काफ़ी सारे बदलाव किए जाएंगे। देखिए हैंड राइटिंग का नमूना होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जिसमें सबसे ज़्यादा फर्जीवाड़ा हुआ है रीट में, पिछली जो भर्ती हुई उसमें काफ़ी सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने फर्जी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट बनवा लिए हैं, जिससे कि उनको छूट मिल जाती है पाँच परसेंट। तो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट की वजह से चवालीस ऐसे छात्र हैं जिनको डिबार घोषित किया गया है, यानी कि वो कभी भी रीट का पेपर द्वारा से नहीं दे पाएंगे, डिबार घोषित कर दिया गया है। चवालीस ऐसे छात्रों को पकड़ा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। इसीलिए सरकार ने फैसला लिया है कि अब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो वही बोर्ड कराएगा जिस बोर्ड की भर्ती होगी। जैसे कि रीट की भर्ती है तो वो शिक्षा विभाग की भर्ती है, तो शिक्षा विभाग ही इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा। अब तक क्या होता था कि जो बोर्ड परीक्षा कराता था वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराता था, जैसे कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब अलग अलग बोर्ड अलग अलग अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे। जैसे कि पुलिस की भर्ती होगी तो पुलिस विभाग कराएगा, जैसे कि तो फर्जी छात्रों को पकड़ा जा सकेगा और भर्ती भी समय पर होगी, क्योंकि एक ही बोर्ड के ऊपर काफ़ी सारी भर्तियों कराने की जिम्मेदारी रहती है। तो जैसे मैं बोर्ड समय पर भर्ती पूरा नहीं करवा पाता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लगभग दो महीने तक चलता है, ऐसा अब नहीं होगा। तो ये सब चेंजेस होंगे, परिवर्तन होंगे दोस्तों। और खासकर राजस्थानी भाषा, जो रीट पात्रता परीक्षा में भी राजस्थानी भाषा को शामिल करने को लेकर हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया है कि रीट में राजस्थानी भाषा की संभावना तलाशें और उनको लागू करें। तो राजस्थानी भाषा भी इस बार शामिल हो सकती है। पिछली जो रीट हुई है उसमें मुख्य परीक्षा में तो राजस्थानी भाषा के आठ से नौ सवाल आए थे, इनकी वजह से काफ़ी सारे छात्रों के आंसर गलत हो गए थे। तो राजस्थानी भाषा का भी आपको विशेष ध्यान रखना है दोस्तों, ये भी लागू होगी और रीट का नोटिफिकेशन जल्द ही जारी होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।